इस वीडियो में हम वाइरसिस की स्टडी करने जा रहे हैं। इस वाइरसिस की बैक्टिरिया को इंफेक्ट कर सकते हैं। इस वाइरसिस सेल्स से नहीं बने होते हैं। वाइरसिस लिविंग और केमिकल की हाइब्रिड होते हैं। इसलिए हम कह सकते हैं कि कुछ खास स्पिशीज के अलावा भी दूसरे कई तरह की वाइरस होते हैं। इंफ्लुएंजा और एच आईवी का इड्स कुछ कॉमन वाइरस हैं। तो अगर वाइरसिस लिविंग नहीं होते तो हमें इंफेक्ट कैसे करते हैं। वाइरसिस पैरसाइड्स यानी परजीवी होते हैं जो दूसरी लिविंग सेल्स में खुद को रिप्रड्यूस करते हैं। वाइरसिस से हुमन्स में कई तरह की बिमारियां होती हैं। करना शुरू कर देता है। कई बार इम्यून सिस्टम वाइरस को डेस्ट्रोई नहीं कर पाता जिससे ऑबजेक्ट को परमनेंट डेमेज या ऑबजेक्ट की डेथ तक हो जाती है। ऐसा माना जाता है कि 1908 में स्पैनिश फ्लू वाइरस के कारण दुनिया भर में 50 मिलियन मौत हुई थी। साइंटिस्ट्स ने बहुत से वाइरस के अगेंस्ट वैक्सिनेशन्स डेवलप किये हैं। कुछ एंटिवाइरल ड्रक्स डेवलप की गई हैं। HIV जैसे वाइरस के अगेंस्ट डेवलप किये गए एंटिवाइरल ड्रक्स का इस्तमाल HIV से इंफेक्टिड ऑबजेक्ट को हमेशा के लिए करना पड़ता है। तो इस वीडियो में हमने वाइरसिस के बारे में जाना ये सिंपल ऑर्गनिजम होते हैं जो हमारी बाड़ी को बुरी तरह इंफेक्ट कर सकते हैं। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो इसे लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें।